दुनिया का सबसे पहला Corona Vaccine रूस ने तैयार कर लिया है। अपने इस वैक्सीन का रूस ने रजिस्ट्रेशन भी करा लिया है। इसी बीच चीन से एक अच्छी खबर सामने आई है। चीनी सेना ने कैनसिनो बायोलॉजिकल कंपनी के द्वारा बनाए गए corona vaccine A D five N C O V को पेटेंट मिल गया है। चीन के Corona Vaccine को पेटेंट मिलने की खबर चीनी सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स के जरिए सामने आई है। खबर दी गई है कि इस पेटेंट को चीन जल्द ही मार्केट में लाएगा। ये भी कहा जा रहा है कि ये वैक्सीन चीन ने अपने सैनिकों को लगाना भी शुरू कर दिया है। वैक्सीन तैयार करने वाले चीनी विशेषज्ञों का कहना है कि वो मेडिकल तरीके से वैक्सीन को सुरक्षित बनाने के तमाम कोशिशों पर पूरा ध्यान दे रहे हैं। वहीं इस साल के अंत तक वैक्सीन के बाजार में लॉन्च होने की बात कही जा रही है। चीन की इस वैक्सीन के अलावा एक और वैक्सीन को सफलता मिलने की खबर सामने आ रही है। खबरों के मुताबिक चीन की कंपनी सिनोफार्मा की बनाई गई वैक्सीन अपने पहले और मध्य चरण में ट्रायल के दौरान सुरक्षित पाई गई है। चीनी वैज्ञानिकों के मुताबिक इसके इस्तेमाल से इम्यून सिस्टम में एंटीबॉडीज़ बनी हैं। यह नतीजे 320 स्वस्थ लोगों पर पहले और दूसरे ट्रायल के दौरान सामने आए हैं। चीनी कंपनी कैनसिनो बायोलॉजिकल इंक की बनाई गई वैक्सीन का तीसरे चरण का ट्रायल दुनिया के तमाम देशों में चल रहा है और चीन का मानना है कि इससे बेहतर नतीजे निकलकर सामने आएंगे। रूस के वैक्सीन बना लेने के बाद उस पर कई तरीके के सवाल उठाए जा रहे हैं। इस बीच चीन ने भी वैक्सीन का दावा किया है। अब देखना ये होगा कि चीन के वैक्सीन को कैसी प्रतिक्रिया मिलती है, क्योंकि आखिर चीन वही देश है जहां के वुहान शहर से कोरोना वायरस बाहर आया था। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।